प्रश्न तीन, घटते क्रम में पांच लगातार संख्याओं को लिखें। प्रश्न तीन का क, छः हजार नौ सौ नब्बे से प्रारंभ करके, तो छः हजार नौ सौ नब्बे से प्रारंभ करके घटते क्रम में पांच लगातार संख्याओं को लिखना है। तो देखिए छः हज़ार नौ सौ नब्बे सबसे पहले लिख देंगे, कॉमा। तो कह रहा है छः हज़ार नौ सौ नब्बे से प्रारंभ करके घटते क्रम में पांच लगातार संख्याओं को लिखें। तो छः हज़ार नौ सौ नब्बे के पहले क्या आता है, ठीक पहले क्या आता है, छः हज़ार नौ सौ नब्बे के ठीक पहले आता है छः हज़ार नौ सौ नवासी। ठीक है, छः हज़ार नौ सौ नब्बे के ठीक पहले की संख्या आता है छः हज़ार नौ सौ नवासी। अब छः हज़ार नौ सौ नवासी के ठीक पहले की संख्या छः हज़ार नौ सौ अट्ठासी। अब छः हज़ार नौ सौ अट्ठासी के ठीक पहले की संख्या छः हज़ार नौ सौ सतासी। छः हज़ार नौ सौ सतासी के ठीक पहले की संख्या छः हज़ार नौ सौ छियासी। तो ये हो गया देखिए पांच संख्या, यानी पांच लगातार संख्या घटते क्रम में। देखिए घटते जा रहा है प्रत्येक संख्या एक दूसरे से। ठीक है, छः हज़ार नौ सौ नब्बे, छः हज़ार नौ सौ नवासी, छः हज़ार नौ सौ अट्ठासी, छः हज़ार नौ सौ सतासी और छः हज़ार नौ सौ छियासी। तो इस तरह लिख लेंगे। ख, चार हज़ार तीन सौ से प्रारंभ करके, तो चार हज़ार तीन सौ से प्रारंभ करके घटते क्रम में, यानी इसके पहले वाली संख्या लिखना है। तो चार हज़ार तीन सौ के पहले यानी ठीक पहले क्या आता है, चार हज़ार दो सौ निन्यानवे। फिर चार हज़ार दो सौ निन्यानवे के ठीक पहले की संख्या होता है चार हज़ार दो सौ अंठानवे। फिर चार हज़ार दो सौ अंठानवे के ठीक पहले की संख्या होता है चार हज़ार दो सौ संतानवे। फिर चार हज़ार दो सौ संतानवे के ठीक पहले की संख्या होता है चार हज़ार दो सौ छियानवे। तो ये हो गया घटते क्रम में। देखिए चार हज़ार तीन सौ, तो चार हज़ार तीन सौ, चार हज़ार दो सौ निन्यानवे, चार हज़ार दो सौ अंठानवे, चार हज़ार दो सौ संतानवे और चार हज़ार दो सौ छियानवे। ये हो गया पांच संख्या घटते क्रम में। देखिए प्रत्येक संख्या एक दूसरे से घटते जा रहा है यानी कम है।
ग, ग में है चार हजार, चार हजार से प्रारंभ करके, तो चार हजार से प्रारंभ करके घटते क्रम में पांच लगातार संख्याओं को लिखना है। यानी चार हजार के ठीक पहले की संख्या क्या आता है? तीन हजार नौ सौ निन्यानवे। फिर तीन हजार नौ सौ निन्यानवे के ठीक पहले की संख्या तीन हजार नौ सौ अंठानवे। फिर तीन हजार नौ सौ अंठानवे के ठीक पहले की संख्या तीन हजार नौ सौ संतानवे। फिर तीन हजार नौ सौ संतानवे के ठीक पहले की संख्या तीन हजार नौ सौ छियानवे। तो इस तरह घटते क्रम में लिखना है, यानी हर एक संख्या एक दूसरे से छोटा है, घटते जा रहा है। घ, घ में है छः हजार सात सौ नवासी से प्रारंभ करके, तो छः हजार सात सौ नवासी से प्रारंभ करके पांच लगातार घटते क्रम में संख्या लिखना है। तो छः हजार सात सौ नवासी सबसे पहले लिख लेते हैं। अब छः हजार सात सौ नवासी के ठीक पहले की संख्या लिखना है तो छः हजार सात सौ अट्ठासी हो जाएगा। फिर छः हजार सात सौ अट्ठासी के ठीक पहले की संख्या छः हजार सात सौ सतासी, छः हजार सात सौ सतासी के ठीक पहले की संख्या हो जाएगा छः हजार सात सौ छियासी। फिर छः हजार सात सौ छियासी के ठीक पहले की संख्या हो जाएगा छः हजार सात सौ पचासी। तो ये देखिए घटते क्रम में है प्रत्येक संख्या एक दूसरे से। तो इस तरह से इन सब संख्याओं को लिख लेंगे। प्रश्न चार, अनुवर्ती और पूर्ववर्ती संख्याओं को लिखें। प्रश्न चार का क, तीन हजार छः सौ दस। तो तीन हजार छः सौ दस का अनुवर्ती और पूर्ववर्ती संख्या लिखना है।
तो क में है तीन हज़ार छः सौ दस, ख में है चार हज़ार पाँच सौ उनहत्तर, ग में है सात हज़ार और घ में है नौ हज़ार आठ सौ निन्यानवे। तो देखिए ये इन सब संख्याओं का अनुवर्ती और पूर्ववर्ती संख्याओं को लिखना है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं अनुवर्ती, अनुवर्ती संख्या, अनुवर्ती संख्या हो गया, और यहाँ पे लिख लेते हैं पूर्ववर्ती संख्या, पूर्ववर्ती संख्या, इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए क, तो क में क्या है तीन हजार छः सौ दस, तीन हजार छः सौ दस। ख में है चार हजार पाँच सौ उनहत्तर, ग में है सात हजार और घ में है नौ हजार आठ सौ निन्यानवे। तो तीन हजार छः सौ दस के अनुवर्ती संख्या क्या होगा? अनुवर्ती संख्या मतलब ठीक पहले वाली संख्या और पूर्ववर्ती संख्या का मतलब हो गया ठीक बाद वाली संख्या। तो देखिए तीन हजार छः सौ दस के ठीक पहले की संख्या क्या आएगा? तीन हजार छः सौ नौ आएगा। ठीक है, तो अनुवर्ती संख्या हो गया तीन हजार छः सौ नौ, यानी तीन हजार छः सौ दस के ठीक पहले की संख्या। तो तीन हजार छः सौ दस के ठीक पहले क्या आता है? तीन हजार छः सौ नौ आता है। और तीन हजार छः सौ दस का पूर्ववर्ती संख्या मतलब हो गया तीन हजार छः सौ दस के ठीक बाद वाली संख्या। तो तीन हजार छः सौ दस के ठीक बाद आता है तीन हजार छः सौ ग्यारह। तो पूर्ववर्ती संख्या में हो गया तीन हजार छः सौ ग्यारह और अनुवर्ती संख्या हो गया तीन हजार छः सौ नौ। अब उसी तरह इसमें करेंगे तो चार हजार पाँच सौ उनहत्तर के ठीक पहले की संख्या आता है चार हजार पाँच सौ अड़सठ और चार हजार पाँच सौ उनहत्तर के ठीक बाद की संख्या आता है चार हजार पाँच सौ सत्तर। तो ये हो गया अनुवर्ती संख्या चार हजार पाँच सौ अड़सठ और ये हो गया पूर्ववर्ती संख्या। ग, अब सात हजार के ठीक पहले की संख्या आता है छः हजार नौ सौ निन्यानवे और सात हजार के ठीक बाद की संख्या आता है सात हजार एक। तो सात हजार का अनुवर्ती संख्या हो गया छः हजार नौ सौ निन्यानवे और सात हजार का पूर्ववर्ती संख्या हो गया सात हजार एक। नौ हजार आठ सौ निन्यानवे के ठीक पहले की संख्या आता है नौ हजार आठ सौ अंठानवे, फिर नौ हज़ार आठ सौ निन्यानवे के ठीक बाद की संख्या नौ हज़ार नौ सौ। तो ये हो गया अनुवर्ती संख्या नौ हज़ार आठ सौ निन्यानवे का नौ हज़ार आठ सौ अंठानवे, और नौ हज़ार आठ सौ अंठानवे का पूर्ववर्ती संख्या हो गया नौ हज़ार नौ सौ। तो इस तरह से प्रश्न चार हल करेंगे।